नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं कि जन्म कुंडली में किस प्रकार से योग बनते हैं तो जातक लव रिलेशनशिप में जाता है, यानी प्रबल प्रेम vivah yog जन्म कुंडली में कैसे बनते हैं। कैसे योग बनने पर जातक अप, किसी व्यक्ति को इतना ज़्यादा पसंद करने लगता है कि वो विवाह तक बात जाती है और वो एक रिलेशन के बाद विवाह करना पसंद करता है, यानी शादी मैरिज करना पसंद करता है। हिंदू धर्म में सोलह संस्कारों में से एक पवित्र व प्रमुख संस्कार है, जिसको विधि व विधान के अलावा विधि विधान के अलावा शास्त्रों में इसके आठ प्रकार बताए गए हैं। विवाह के आठ प्रकार होते हैं, जिसमें से लव मैरिज को, लव रिलेशनशिप को गंधर्व विवाह के रूप में बताया गया है। आजकल बच्चे प्रेम विवाह को अधिक बढ़ावा देने लगे हैं। प्रेम विवाह को गंधर्व विवाह के नाम से ही जाना जाता है और जहां वर और कन्या स्वयं अपनी पसंद से अपनी पसंद का पार्टनर, अपने जीवन साथी का चयन करते हैं। ज्योतिष शास्त्र में बहुत सारे ऐसे योग बताए गए हैं प्रेम विवाह के, जो यदि जन्म कुंडली में निर्माण होते हैं तो निश्चित जातक का प्रेम विवाह होता है, जिसमें से कुछ विशेष योग हैं जिनके बारे में आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। अब हम आपको कई सारे योग बताएंगे। अगर इनमें से कोई भी एक योग आपकी जन्म कुंडली में बन रहा है तो निश्चित आपका प्रेम विवाह होगा। यदि किसी जातक की कुंडली में पंचम और एकादश भाव के स्वामी एक साथ स्थित हों केंद्र या त्रिकोण में, या एकादश भाव के स्वामी या धन भाव के स्वामी एक साथ हों, स्थित हों, तो ऐसे में प्रबल प्रेम विवाह के योग बनते हैं। यदि लग्नेश व पंचमेश, लग्नेश या सप्तमेश या पंचमेश या सप्तमेश की जन्म पत्रिका में युति हो जाए कहीं पर भी, तो जन्म पत्रिका में ऐसे में प्रेम विवाह के योग बन जाते हैं। और राहु यदि जन्म कुंडली के प्रथम भाव यानी फर्स्ट हाउस में, फिफ्थ हाउस में और सेवेंथ हाउस में हो, तो ऐसे में जातक प्रेम विवाह ही करता है। इसके अलावा राहु यदि शुक्र व बृहस्पति के साथ स्थित हो जाए तो जातक की पत्रिका में अंतरजातीय प्रेम विवाह यानी कि इंटरकास्ट मैरिज होती है। ऐसे में जातक की बृहस्पति और शनि, बृहस्पति यदि शनि की राशि में व शनि के साथ स्थित हो जाएं तो इन दोनों स्थितियों में भी इंटरकास्ट मैरिज होती है, यानी अंतरजातीय प्रेम विवाह होने के प्रबल योग बन जाते हैं। प्रेम विवाह करने के लिए आपको कुछ बीज मंत्रों का प्रयोग करना चाहिए। जैसे कि बहुत सारे लोगों के घर में पेरेंट्स एग्री नहीं करते हैं या किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होती है, तो ऐसे में एक मंत्र जाप करना चाहिए। अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं तो ओम क्लीम नमः, इस बीज मंत्र का जाप यदि आप करते हैं तो इसको करने से आपकी आकर्षण शक्ति बढ़ती है और इस मंत्र के जाप से आप अपने सभी काम यानी प्रेम विवाह यदि आप करना चाहते हैं तो आप अपना काम बना सकते हैं। एक और मंत्र है साथ में जिससे आप अपनी आकर्षण शक्ति बढ़ा सकते हैं और इसका जाप करके आप बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो ओम क्लीं कृष्णाय गोपी जन वल्लभाय स्वाहा, इस मंत्र का यदि आप जाप करते हैं तो आप जिसको भी पसंद करते हैं वह शीघ्र आपके पास आता है और उसके साथ आप अपना अच्छा फ्यूचर बना लेते हैं, लव मैरिज के योग बन जाते हैं। तो दर्शकों, कुछ इस प्रकार के योग यदि जन्म कुंडली में बनते हैं तो प्रेम विवाह होने की संभावनाएं प्रबल होती हैं। यदि आप भी किसी ऐसे व्यक्ति को पसंद करते हैं जिसके साथ विवाह करने में दिक्कत आ रही है या आप जानना चाहते हैं कि हमारी जन्म कुंडली में प्रेम विवाह के योग हैं या नहीं, लव मैरिज के योग हैं या नहीं, तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।